नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रुचि, एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपको मेरे YouTube channel Taste Ka Pitara में। आज हम बनाएंगे तगार। तगार जिनको नहीं पता है उनको मैं बता दूं कि चीनी को ही गला के कैरेमलाइज करके तब बनाया जाता है तगार को। तगार डालने से मिठाइयाँ बहुत अच्छी बनती हैं। जैसे कि अगर आप बेसन के लड्डू बनाते हैं घर पर तो आपको ऐसी शिकायतें रहती हैं कि ये बाज़ार जैसे नहीं बने हैं। उसमें यही प्रॉब्लम रहती है कि आप घर पर नॉर्मल पिसी चीनी का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हलवाई लोग इसमें तगार का इस्तेमाल करते हैं, जिससे कि बेसन के लड्डू हल्के से दानेदार बनते हैं और जो खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो इस रेसिपी में मैं आपको यही बताऊंगी, तो चलिए शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें एक ही चीज़ चाहिए, वो है चीनी। चीनी मैं लूँगी यहाँ पे दो कटोरी। दो कटोरी चीनी लेने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक कटोरी पानी। पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, जैसा कि आप देख सकते हैं कटोरी बहुत अच्छे से भरी भी नहीं है, आधी कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा है। इसके बाद हम चीनी को गलने तक धीमी आंच पर पकाएंगे। इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे जिससे कि चीनी तले में लगे नहीं। मैंने एकदम धीमी आंच पर करके चीनी को गला लिया है। चीनी हमारी लगभग गलकर तैयार हो चुकी है। जब चीनी आपकी गल जाए तो गैस को तेज़ कर दें, क्योंकि हमें चीनी को कैरेमलाइज़ करना है। मतलब इसे तब तक पकाना है जब तक कि चीनी एकदम से जमने की कंसिस्टेंसी पे न पहुंच जाए। तो अगर आप इसे धीमी आंच पर पकाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा समय लेंगे और अगर आप इसे तेज़ समय आंच पर पकाएंगे तो ये समय कम लेंगे। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि अगर चीनी को जमाना ही था तो गलाए क्यों। चीनी को हम जमाएंगे नहीं, बस चीनी को जमाने की कंसिस्टेंसी तक पकाएंगे। उसके बाद हम उसका भूरा बनाएंगे। भूरा कैसे बनेगा इसे देखने के लिए वीडियो को पूरा देखें। जब आप चीनी को तेज़ आंच पर पका रहे हों तो इसे लगातार चलाते रहें, नहीं तो चीनी में हमने बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला है और चीनी किनारे पर जाकर सटने लगेगी, चिपक जाएगी ढेर सारी चीनी। इसलिए इसे लगातार चलाते रहें और किनारे को भी छुड़ाते रहें। तगार का इस्तेमाल कई सारी मिठाइयों को बनाने के लिए किया जाता है, जैसे कि पेड़ा बनाने के लिए, और सबसे ज़्यादा इसका इस्तेमाल बेसन के लड्डू बनाने के लिए किया जाता है। बेसन के लड्डू अगर तगार से बनते हैं तो बहुत ही अच्छे और दानेदार बनते हैं। अक्सर हलवाई लोग इसी से बनाते हैं, इसीलिए हमारे लड्डू और हलवाई के लड्डुओं में अंतर हो जाता है। हलवाई के लड्डू इसीलिए हमें ज़्यादा अच्छे लगते हैं क्योंकि वो बेसन के लड्डू बनाते वक्त तगार का इस्तेमाल करते हैं। चाशनी को मैंने तीन चार मिनट के लिए तेज़ आंच पर पका लिया है। अब हम एक बार चेक कर लेंगे। चेक करने के लिए मैंने थोड़ी सी चाशनी कटोरी में रख दी है अलग करके। चाशनी को ठंडा करेंगे। जब चाशनी ठंडी हो जाएगी तो इसे चेक करेंगे। चाशनी हमारी ठंडी हो चुकी है और जैसा कि आप देख सकते हैं चाशनी अभी भी बहुत ही पतली है। इसे थोड़ी देर और पकाएंगे। तगार बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। आप जब भी बेसन के लड्डू बनाएं तो इसे ज़रूर बना लें। इसे बनाने में बहुत ज़्यादा से ज़्यादा दस से पंद्रह मिनट ही लगते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसमें हमें सब काम झटपट करना होता है। जैसे कि हम चीनी को पका रहे हैं तो तेज़ आंच पर पकाएंगे। तेज़ आंच पर पकाने से दो चीज़ें होती है, एक तो कलर कम आता है, दूसरा जल्दी भी हो जाता है।
जैसा कि आपको देखकर ही पता चल रहा होगा कि चाशनी हमारी काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है। इसे मैंने तेज़ आंच पर पाँच से सात मिनट तक के लिए पका लिया है। इसे पकाने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। अब हम इसे एक बार फिर से चेक करेंगे कि चाशनी हमारी तगार बनाने के लिए तैयार है कि नहीं। थोड़ी सी चाशनी कटोरी में डालेंगे और इसे चेक करेंगे। हमारी चाशनी ठंडी हो चुकी है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये अच्छे से जमने भी लगी है। अभी हल्की गुनगुनी है इसीलिए नहीं जमी, नहीं तो जम भी जाती। मतलब ये कैरेमलाइज हो चुकी है। अब हमें गैस को बंद कर देना है। जब हमारी चाशनी गाढ़ी हो जाए तो इसे बार-बार बीच-बीच में चेक करते रहना चाहिए, जिससे कि ये बहुत ज़्यादा ना पक जाए। जब आपकी चाशनी ठंडी होने पर गोली सी बनने लगे, इसका मतलब आपकी चाशनी तैयार है। हमारी चाशनी बनकर तैयार हो चुकी है। जैसा कि आप देख सकते हैं काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है पहले से। अभी इसी स्टेज पर हम इसमें घी मिलाएंगे। कुछ लोग इसे में घी बहुत पहले ही मिला देते हैं। इसमें हम करीब दो बड़े चम्मच घी डालेंगे। घी डालने से भूरा बहुत ही आसानी से और बहुत खिला-खिला बनकर तैयार होता है। घी डालने से कैरेमलाइज चीनी बहुत जल्दी से ठंडी होती है। वो ठंडी होने के बाद बर्तन में चिपकती भी नहीं है, इसलिए भी घी डालना बहुत ज़रूरी है। घी डालने के बाद और गैस को बंद करने के बाद जो प्रक्रिया करनी है वो बहुत ही फास्ट करनी है। हमें जल्दी जल्दी इस मिक्सचर को चलाते रहना है, लगातार कभी भी बंद नहीं करना है और इसको किनारे को छुड़ाते रहना है, नहीं तो किनारे पर जाकर सारी चीनी जमा हो जाएगी, जो एकदम चिक्की के फॉर्म में बन जाएगी, जो बिल्कुल बेकार हो जाएगी। घी डालने के बाद चाशनी में घी को अच्छे से मिलाएंगे, जिससे कि हमारी चाशनी किनारे पर चिपके भी नहीं और जो किनारे पर चिपकी हुई है वो भी थोड़ा सा निकल जाए। इसके बाद हम कढ़ाई को उतार कर नीचे रख लेंगे, जिससे कि तगार बनाने में आसानी हो जाए। उसके बाद हम एक पलटे की मदद से इसे लगातार चलाते रहेंगे। जैसे जैसे चाशनी ठंडी होती जाएगी वैसे वैसे हमारे तगार बनते जाएंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं अभी हमारी चीनी कितनी वाइट सी होने लगी है पहले की अपेक्षा। तो अभी इस, इसी तरह से हमें चलाते रहना है और हमारा तगार खिलते रहेगा। जब हमारी चाशनी तगार बनाने के लिए तैयार हो जाए और हम गैस को बंद कर चुके हों, उसके बाद हमें सीधा तगार खिलाने की तरफ जाना है। हमें इधर-उधर एक सेकंड भी नहीं जाया करना है, नहीं तो अगर हमारी चाशनी ठंडी होने लगेगी तो तगार तो नहीं बनेंगे, लेकिन हमारे चाशनी के क्रिस्टल ज़रूर बन जाएंगे। इसलिए हमें तुरंत ही तगार खिलाने शुरू कर देना चाहिए। इसलिए हम एक पलटे की मदद से इसे लगातार चलाते रहेंगे और चलाते भी हम फास्ट फास्ट रहेंगे। ऐसा नहीं कि हम एकदम स्लो मोशन में चलाएं, इसे फास्ट फास्ट चलाते रहेंगे और एक मिनट के लिए भी तब तक नहीं रुकेंगे जब तक कि तगार तैयार नहीं हो जाता है। तगार बनाने में डेढ़ से दो मिनट का समय लगता है और इतना ही समय होता है हमारे पास जब हम तगार खिला सकते हैं। अगर हम इतने देर में तगार नहीं खिलाएंगे तो हमारी चाशनी जमने लगती है। इसलिए हमें बहुत ही फास्ट फास्ट सारे काम करने होते हैं और चाशनी के बनने के तुरंत बाद ही हमें तगार खिला लेना होता है।
जैसा कि अभी तक आपने देखा कि हमारे तगार लगभग बनकर तैयार हो चुके हैं। इसमें जो थोड़े से बड़े-बड़े टुकड़े हैं उन्हें भी पलटे से दबाते हुए हम भूरा बनाकर तैयार कर देंगे। अभी भी हमारी चीनी थोड़ी सी गर्म है, इसलिए जो बड़े टुकड़े हैं उन्हें छोटा करना आसान है, इसलिए इन्हें हम छोटा कर देंगे। इस वीडियो में तगार खिलाते समय मैंने एक भी कट नहीं मारा है, जिससे कि जो नए बनाने वाले हैं उन्हें एक अंदाज़ा मिल सके कि इसमें कितना समय या फिर ये चाशनी से तगार में कैसे कन्वर्ट होता है, इसलिए मैंने कट नहीं मारा है। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो और आपने इस रेसिपी को ट्राई किया हो और इसका रिजल्ट अच्छा आया हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में आके ज़रूर बताएं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि जब भी नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।